हेलो दोस्तो मेरा नाम है ग्णीश, स्वागे थे आपका हमारे और एक ने विडियो में दोस्तों इस विडियो में हम आपको बताने वालے हैं एक ऐसे saving account opening process के बारे में जो saving account बिलकुल free होगा और आप इस account को बहुत ही आसानी से सिर्फ 5 मिनट के अंदर अपने mobile से open कर सकते हैं और इस bank account को आप जैसे open कर लेते हैं instead आपको account number IFC code साथ या आपको एक freemium hardware ATM card भी मिल जाता है जिसे team card का यूज़ आप instant UPI setup करने के लिए use कर सकते हैं ब्लेंस मेंटेन करने की ज़रुरत ना हो किसी भी परकर का आपको hidden charge नहीं देना हो और इस्टेट आपको एक ATM card मिल जाए जिसका यूज़ आप फोन पे Google गूगल पे ATM चलाने के लिए कर पाए अपने इस account से किसी को भी पैसे भीज पाए मोबाल डेटी इस रिचार्ज कर पाए तो इसके लिए आप जियो पेमेंट बैंक में account open कर सकते हैं दोस्तो जियो पेमेंट बैंक जब पहले launch की गई थी तो उस टाइम भी उसरे यूज़ जियो पेमेंट बैंक में account open किये थे लेकिन उस टाइम फूल कवाए सी की facility नहीं थी जिस बज़े से वह account एक साल के अंदर close हो गया था आप वह से भी use account open कर सकते हैं और अपना फूल कवाए सी complete करके इस account को lifetime use कर सकते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में complete process step by step दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप जियो पेमेंट बैंक में account को open कर सकते हैं यसा आपको कवाशी complete करना है तो complete information आपको इस वीडियो में मिलेगी वीडियो को complete देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं इससे पहले अगर आपने वीडियो को like नहीं किया है तो वीडियो को like कर दिजिए चैनल पढ़ना है चैनल को subscribe कर लिजिए तो दोस्तों जीओ पेमेंट बैंक में account open करने के लिए सबसे पहला आप MyGO app को open करेंगे दोस्तों मैं आप आपको जानकरी के लिए बता दू कि जीओ पेमेंट बैंक में account open करने के लिए आपके पास जीओ का ही number होना जरूरी नहीं है या आप किसी भी order operator के नमर से भी जीओ पेमेंट बैंक में अपना saving account open कर सकते है तो जैसे आप MyGO app को open करेंगे आपके समने इस परकार dashboard आएगा उपर आपको बहुत सारा section दिख रहा है जैसे कि हो mobile, fiber, music, games का तो आप इसको scroll down करेंगे आपको एक option दिखने को मिल जाएगा bank क आप देख पा रहे हैं तो आप bank बाले option पे click करेंगे आप जैसी दूसरों bank बाले section पे click करते हैं आपका mobile number verify होगा और आपके समने कुछ इस परकार interface आ जाएगा जहाँ पर आपको इस bank account की कुछ highlights बताई जाएगी तो देख सकते हैं या पर बताया गया है अगर आप जीओ payment bank account को open करते हैं तो इसमें आपको किसी भी परकार का blends maintain करने की जरुवत नहीं होगी no minimum blends required इसके बाद बताया है no hidden charges आपको किसी परकार का annual charge नहीं ले गया और साथ आपको free virtual debit card भी मिल जाएगा देख सकते हैं तो दूस्तों account को open करने के लाप simple let's get started वाला option देख पा रहे है अब जैसे दूस्तों let's get started पे click करते हैं अब आपको एक MPN set करना होगा जब आप अपने account से transaction करेंगे तो आपको MPN की required होगी तो दोस्तों आप अपने हिसाब से 4 digit MPN पे डालेंगे फिर से MPN को confirm करेंगे साथ आप fingerprint log भी set कर सकते हैं इसको आप enable रख देंगे इसके बाद आ करने के बाद आपको फिर से MPN को validation करना है तो आप अपना 4 digit MPN पे इंटर करेंगे और confirm पे click करेंगे आप दोस्तों जैसे आप MPN को validation करते हैं आप जिमेंट बैंक की page पे login हो जाएंगे देख सकते हैं आपके सामने कूछ चीज़ प्रकार dashboard आ जाएगा तो दोस्तों आपको बहुत सारे option देखने को मिल रहा है तो आपको एक banner देखने को मिल रहा है Jio payment bank का जिसमें लिखा है Welcome to Jio payment bank इंडिया का नया bank आपको option देख रहा है फिर से आप लेट्स स्टाटर्ट पे क्लिक करेंगे आप आपका मोबाल नमर्या पर वेरीपाय होगा देख सकते हैं आपका मोबाल पर ओटीपी जायेगा इसके बाद आप क्लिक करते हैं आप आपके समने इस परकार इंटरफेस आजाए अब दोस्तों अगर आपका डिजी लोकर का आड़ी नहीं बना हुआ है तो कोई बात नहीं है आप निशिंद रही है आप अपना अधान नमर यहां पे डालेंगे इसके बाद साइन इन विद दा ओटीपी पे क्लिक करें अब जैसे आप आधान नमर डाल के साइन विद ओटीपी पे क्लिक करते हैं आपके आधार रेजिस्टर मोबाल पे ओटीपी जाएगा वो ओटीपी आपको यहां पे डाल देना है तो चली मैं ओटीपी डाल के कंटीणू पे क्लिक कर देता हूं अब दोस्तो तो यह आपका totally detail आपके आधार कार्ट से detect कर लेगा, देख सकते हैं, मेरा detail यहाँ पर आ चुका है, मैं security purpose के लिए blower करके रखा हूँ, तो देख सकते हैं, आपका name, address, further name, totally detail यहाँ आपके समने आ जाएगा, तो इसके बाद आपको next option दीकर, आप next पर click कर देंगे, आप दोस इसके बाद occupation को choose करेंगे, occupation चूज करने के बाद दोस्तो source of income आप select करेंगे, क्या आपका income source क्या है, इसके बाद आप annual income को select करेंगे, तो दोस्तो अगर आप एक student है, तो आप occupation में student को select करेंगे, इसके बाद annual income में जो minimum income होगा, वो आप select करेंगे, इसके बाद आप यहाँ term और condition को select करेंगे, देख सकते हैं, checkbox आपको दिख रहा है, checkbox पर तीक लगाएंगे, इसके बाद आप next option पर click करेंगे, अब दोस्तों financial detail फिल करने के बाद आपकी समने इस परकार नया page आजाएगा, जहांप आपको address फिल करना है, यह आपका address आधर कार्ड से detail कर लेगा, ले next पर click करेंगे, अब दोस्तों आपको अपने account में nominee को declare करना है, तो अगर आप nominee अड़ करना चाहते हैं, तो yes पर click करके आप अपना nominee डिल करेंगे, अगर आप बाद में nominee अड़ करना चाहते हैं, तो no पर select क्या हुआ है, no पर रहने दीजेगा, इसके बाद next पर click कर देंगे अब दोस्तों अब तक आपने जो भी application में detail फिल कीए हैं, वो सारा detail आपके सामने आजाएगा, देख सकते हैं, आपको अपना totally detail चेक कर लेना है, अगर आपको अपने detail में कोई भी गलत information लगे, तो आप इसको edit कर सकते हैं, आपको edit option अपर मिल जागा, edit icon पे click करके आप उस वीडियो के वैसी verification करना होता है, आपको account opening का जो reference number है, वो अभी आपको यहापको यहापके देखने को मिल जागा, मेरा पी reference number जेनरेट हो चुका है, मैं बलावर करकर आपका हूँ, अब दोस्तों देख सकते हैं, आपको वीडियो के वैसी verification करना होगा, तो यहापे वीडि पर क्लिक करती हैं, फीड से आपको interaction दी गई है, तो देख सकते हैं, अभी बताया गया है, आप सांथ जगा पर बैठी है, लाइट बाले जगा पर बैठी है, और आप अच्छे internet connectivity बाले जगा पर बैठी है, और अपने हाथ में pen card को रखें और आधार कार्ड को, इसके लेगा बेची को complete कर लेते हैं, आपको अपना अकांट डिटेल कैसे चेक करना है, कहाँ पर आपको डिटेल को भी मिले गा तो चलिए हम आपको बताता हूं, तो आप माई जिए आपको अपन करेंगे, फिर सा आप bank वाले section पे जाएंगे, आप click करेंगे, यहाँ पर आप अ इंगर प्रिण देंगे आप याप पर लॉगिन हो जाएंगे तो देख सकते हैं आप जी ओ पैमेंट बैंक के पेज पर आ जाएंगे आपको यह पर आपको अपड़ पासुग का तो आप पासुग करेंगे तो आपको अपना अकाउंट लिकेल देखने को मिल जाएगा साथ आ आप इस account से directly ये bank account में पैसे भी जिवेश सकते हैं जहाँ पर आपको किसी भी फरकर कर charges नहीं देनी होगी तो इस तरीके से दोस्तों आप जियो payment bank में अपने जीरो बेने saving account open कर सकते हैं जैसा कि मैंना आपको इस वीडियो में complete process दिखा दिया है अधो आप कोई जानकर आच ले इस लिए तो लाईक कीजिए चैनल परना है चैनल को सुस्क्राइब कीजिए वीडियो को आग stress कीजिए आपके मन में कोई भी ए वीडियो की नीचे comment कीजिए मिंसे नेट्स विडियो में है थेंग यू जाहिंहुँ